उस लड़की का क्या नाम है राहूर? जिससे तुम कॉलिज के समाने में प्यार किया करते थे? पताय तो था? उसके शादी हो गए तुम्हारे साथ क्यों नहीं हुए है? इसका जवाब तोई दे सकती है। कहां रहती है वो? पहले तो मेरे दिल में रहती थी। अब पता नहीं कहा है। क्या वो उसी कॉलिज में थी जिसमें तुम और के दिन थे? हाँ, क्या नाम है उसका। पूछते हैं वो की गालब कौन है। कोई बतलाए कि हम बतलाएं क्या। क्या नाम क्या है उसका। अगर नाम लूँगा तो वो बतनाम हो जाएगी। मुझसे मत पूछ मेरे दिल की कहानी हमदम। इसमें कुछ परदा नशीनों के भी नाम आते हैं। दिल के दर्द को शायरी और शराव में चुपाने से दर्द कम नहीं होता। पर जाता है। आराम तब मिलता है जब बात सुबान पर आ जाए। कुछ बतें ऐसी होती है सुनील। जो अगर सबान पर आ जाए तो कयामत आ जाए। कयामत को तो एक दिन आना ही है राहूर। आज आ जाने दो। चोड़ो ना यार कोई और बात करो। मैं उसे भूल जाना चाहता हूँ। मुझे तुम पर शक हो रहा है। लगता है तुम इसलिए चुपा रहे हो क्योंकि मैं उस लड़की को जानता हूँ शाहिए। तुम बहुत भी खतरनाक आदमी हो सुनील। तुम ने ये नेवी देवी को जॉइन कर लिया है। तुम्हे तो वो दीवियाए में होना चाहिए था। ऐसे कह लेते हो कि अगर मेरी जाएगा कोई और आदमी होता ना तो अभी तक सब कुछ उगल देता। यही मैं चाहता हूँ कि तुम सब कुछ उगल दा। तुम्हारी आत्मा पर कोई बोज न रहे। बोज। उसकी याद बोज नहीं है सुनील। उसकी याद एक अमानत है। बहुत ही असीन। बहुत ही प्यारी। बहुत ही कीमती अमानत। जो मेरे पास है और मेरे साथ जाएगी। इस अमानत में मैं तुम्हें कैसे शरीक का सकता हूँ सुनील। इसमें तुम्हें उसे भी शरीक नहीं का सकता। जिसकी ये अमानत है। दिल धड़कने की सदा। दूर तलक जाती है। तुम्हारा गोटल बहुत दूर है। आज की राथ नहीं काटो। ठीक है।